आज हम बनाएंगे pancake और वो भी विदाउट एग। इतने सॉफ्ट एंड fluffy pancake मैंने कैसे बनाए हैं वो रेसिपी मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। तो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक बोल और उसके अंदर ऐड करेंगे वन कप दही। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। अब उसके अंदर ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच मेल्टेड बटर। आप यहाँ पे ऑयल भी ले सकते हो। और अब मैंने उसके अंदर ऐड किया है दो चम्मच पीसी हुई चीनी और उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब एक छलनी लेंगे और उसको बोल के ऊपर रख देंगे और उसके अंदर ऐड करेंगे हाफ कप मैदा, one tablespoon baking powder, one teaspoon baking soda and pinch of salt. अब ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हमें छान लेना है। तो ये देखिए मैंने इनको छान लिया है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे तीन से चार ड्रॉप वनीला एसेंस और दो से तीन चम्मच हनी। हनी डालने से हमारे जो pancake है उसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एकदम हल्के हाथों से मिक्स करना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। तो ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे दूध। दूध हमें वन फोर्थ कप लेना है। दूध डालने के बाद उसको फिर से हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए हमारा बैटर एकदम रेडी है। अब एक पैन ले लेंगे, उसको गर्म करने के लिए मैंने रख दिया था। तो पैन अच्छे से गर्म हो जाए फिर फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे और उसके ऊपर डाल देंगे ये बैटर। हमें एकदम से बहुत सारा बैटर नहीं डालना है, थोड़ा ही बैटर डालेंगे क्योंकि ये फैलेगा। तो एक पैन के ऊपर आप तीन से चार pancake आराम से बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने चार pancake बनाए हैं। सारे pancake के बीच में थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस रखेंगे। डिस्टेंस नहीं रखेंगे तो ये जब फूलेंगे तो एक दूसरे से चिपक जाएंगे। तो डिस्टेंस रखना बहुत ही ज़रूरी है। और अब उसके बीच में मैंने थोड़ा सा बटर रखा है और बटर को इस तरह से मैंने फैला लिया है। pancake की साइड्स पे भी हम थोड़ा थोड़ा बटर लगाएंगे ताकि जब हम उसे फ्लिप करें तो इजीली फ्लिप हो जाए, नीचे से चिपके नहीं। तो सारे pancake के साइड्स में हम बटर लगा देंगे। तीन से चार मिनट में एक तरफ से वो पक जाएंगे और अब उसको फ्लिप करना है। तो ये देखिए मैंने उसे फ्लिप कर दिया है और एकदम इजीली वो फ्लिप हो गए हैं। तो इस तरह से सारे pancake को हम फ्लिप कर देंगे। और अब दूसरी साइड भी उसे दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे पका लेना है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये हमारे pancake बनके एकदम रेडी है। बहुत ही फ्लफी और एकदम सॉफ्ट बने हैं। अब उसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए सारे pancake मैंने निकाल लिए हैं और देखने में कितने मस्त लग रहे हैं, एकदम fluffy fluffy and soft. अब इसके ऊपर रख देंगे एक बटर का स्लाइस और थोड़ा सा हनी और ये हमारे pancake एकदम रेडी है। तो इसको एंजॉय कीजिए। तो है ना बहुत ही इजी रेसिपी, तो आप भी घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही मस्त बनते हैं। ओके, तो वीडियो पसंद आई तो please like कर दीजिए एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। एंड आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके, तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।